तो दोस्तों, किसी भी गैस गीजर को टेस्ट करने के लिए गैस गीजर को उल्टा रख देना पड़ता है, ऐसे 20 वोल्ट के रेंज में रखेंगे। देखिए अपना काम करना चालू हो गया इसका। Hello Dosto, Electrical Beast में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं फिर से एक गैस गीजर का नया फॉल्ट का वीडियो लेकर आ गया हूं, जिसमें प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि बैटरी चेंज कर देने के बाद से भी ये काम नहीं कर रहा है। इसका जो इंडिकेटर है, जो लाल बत्ती ग्लो होता है, हो नहीं रहा है, पानी गर्म नहीं हो रहा है दोस्तों। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये फॉल्ट किन किन कारणों से होता है। वैसे में दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल देखकर जान ही गए होंगे कि इस गीजर में क्या प्रॉब्लम है। तो आज इसी प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और सही करके भी दिखाएंगे। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए, और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें, और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। तो आइए वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों ये गैस गीजर है जो कि जाड़े के मौसम में बहुत काम की चीज़ है, जिसमें ये इंडिकेटर काम नहीं कर रहा है, जैसे नल खोलते समय जलता है, जल नहीं रहा है और पानी भी गर्म नहीं हो रहा है, जबकि देखने में ऊपर से सब सही दिख रहा है। तो इसके लिए हम इसके बॉडी को खोल कर चेक करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसको फटाफट इसके बॉडी को खोल देते हैं। मैं इसके बॉडी को ओपन कर दिया हूं। तो दोस्तों किसी भी गैस गीजर को टेस्ट करने के लिए गैस गीजर को उल्टा रख देना पड़ता है ऐसे, और उल्टा रखने के बाद से इस स्विच को जैसे ही ऑन किया जाएगा ये इंडिकेटर ग्लो होने लगता है और अंदर की लाइटर भी काम करने लगता है। लेकिन इसमें कुछ नहीं है, सीधा उल्टा करने पर भी ये इंडिकेटर ग्लो नहीं हो रहा है, जबकि स्विच ऑन है। ये प्रॉब्लम अक्सर अगर गीजर का बैटरी लो हो जाता है या ख़राब हो जाता है, इस कारण भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। या फिर ये जो डिब्बी आपको आप देख रहे हैं, जिसे फायरिंग किट भी कहते हैं, ये ख़राब होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाता है। या ये जो दिख रहा है ये मैग्नेटिक स्विच है, जो जिसे सेंसर भी कहा जाता है, ये ब्लैक कलर का जो इस पाइप में लगा हुआ है, इसके खराबी की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाता है। तो ये प्रॉब्लम कहाँ से है, इसको टेस्ट करने के लिए हमें सबसे पहले बैटरी का जो तीन वोल्ट का सप्लाई होता है, डीसी सप्लाई, ये इस किट को मिल रहा है कि नहीं, तो इसके लिए हमें मल्टीमीटर की आवश्यकता पड़ेगी दोस्तों। हम मल्टीमीटर को डीसी बीस वोल्ट के रेंज में रखेंगे और सबसे पहले डायरेक्ट हम बैटरी होल्डर के दोनों टर्मिनल पे इसको चेक करेंगे। तो ये बैटरी होल्डर का टर्मिनल है दोस्तों, दोनों निगेटिव और पॉजिटिव। तो देखिए दोस्तों हमें 3.01 वोल्टेज मिल रहा है, इसका मतलब वो हमारा बैटरी ठीक है, सप्लाई भी आउट कर रहा है। इसके बाद से जो ये आप सेंसर देख रहे हैं, सेंसर मैग्नेटिक स्विच, ये इसका पिन हम निकालेंगे यहाँ से, इसको अलग करके जो ये लाइटर किट का जो दो टर्मिनल वाली पिन निकला हुआ है, ये दो कनेक्शन वाली, इसको हम आपस में किसी भी स्क्रू ड्राइवर या टेस्टर से शॉर्ट करेंगे दोस्तों। देखिए जैसे मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ, तो देखिए दोस्तों शॉर्ट करते ही ये इंडिकेटर ग्लो हो रहा है और इसमें से चटचटाहट की आवाज़ भी आ रहा है, देखिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइटर भी काम कर रहा है, देखिए। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा सारा सिस्टम सही है। ये जो सेंसर स्विच है, ये मैग्नेटिक स्विच जिसे भी कहते हैं, ये स्विच शायद काम ना कर रहा हो, तो हम इसको चेक करेंगे कि क्या इसी स्विच से ये प्रॉब्लम है। इसको बाहर निकाल कर, जैसे ये जो पाइप आप देख रहे हैं जिसके साथ ये स्विच लगा हुआ है, इस पाइप को भी ओपन करना पड़ता है चेक करने के लिए सेंसर स्विच ये काम कर रहा है कि नहीं। बैटरी होल्डर को सबसे पहले खोलेंगे।
तो दोस्तों इस Sensor Switch वाले पाइप को मैं खोल लिया हूँ। यही Sensor Switch है दोस्तों, ये इनलेट पाइप है दोस्तों, जो ठंडा वाटर जाने वाला। तो जैसे इसमें पानी जाता है, अंदर एक मैग्नेट रहता है इतना लंबा। इसका भी वीडियो मैं दूंगा दोस्तों अगली बार, इसमें कैसे ये वर्क करता है, इसके मैग्नेट का किस तरह दिखता है। तो वही मैग्नेट रहता है, जो पानी इसमें से जाता है तो ये मैग्नेट ऊपर की तरफ चढ़ता है, यानी ऊपर की तरफ चढ़ता है, मतलब इस मैग्नेट को हम लोग ऐसे ही नीचे कर दे रहे हैं, लेकिन पानी के थ्रू ऊपर चढ़ता है और ये स्विच काम करता है। ये मैग्नेट के थ्रू ये स्विच ऑन हो जाता है। जैसा कि यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर से इसको शॉर्ट करने से ये ऑन हो रहा है। अब देखिए ये बैटरी का होल्डर सही करने के बाद से इसमें देखिए दोस्तों ये ऑन हो रहा है। इसी को ऑन करने वाला काम ये सेंसर करता है ये। तो जैसे मैग्नेट सेंसर के पास जाता है ऊपर की तरफ चढ़ के, तो ये ऑन हो जाता है। तो अभी तो यहाँ पानी नहीं है तो मैं इसको उल्टा कर दे रहा हूँ, तो मैग्नेट हमारा नीचे तक चला गया और नीचे जब चला गया तो इसको इस, यहाँ इस पिन को यहाँ लगाने पर ये ऑन होनी चाहिए। ये देखिए, लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। इसको ऊपर नीचे करने पर भी ऑन ऑफ नहीं हो रहा है। इसका मतलब दोस्तों ये हमारा सेंसर ख़राब है। तो आइए इस सेंसर को खोलते हैं और फिर नया सेंसर इसमें डालते हैं, फिर देखते हैं कि क्या ये काम कर रहा है कि नहीं। तो ये सेंसर रहा दोस्तों ये, जिसमें से दो वायर बाहर निकले हुए रहते हैं। इस सेंसर को मैं अलग रख दे रहा हूँ। अब दोस्तों मेरे पास ये कुछ सेंसर है। तो सेंसर दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, एक राउंड टाइप का होता है और एक सिंपल होता है सीधा एकदम, जो कि पाइप के साथ चिपका रहता है। तो दोनों सेंसर ऐसे ही पाइप में लगे होते हैं दोस्तों, जाकर फंस जाता है, ये देखिए ऐसे। तो हमें चाहिए इस टाइप का सेंसर, जो कि क्योंकि पुराना वाला जो निकला है इसी टाइप का है, जो निकले उसी टाइप का सेंसर दोस्तों मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तकरीबन फिफ्टी रुपीज़ यानी पचास रुपये तक के मिल जाते हैं। तो आइए इस सेंसर को हम नया डालते हैं, इसको भी चेक किया जाए। तो अब इसके पिन को इसके पिन में लगा दिया जाता है, देखिए ऐसे। और जैसे ही इसको उल्टा करेंगे यानी मैग्नेट ऊपर की तरफ जाएगा, देखिए ऐसे। देखिए दोस्तों ये काम करना शुरू कर दिया। ये इस, इस पाइप को उल्टा करके इसको चेक किया जाता है, लेकिन जब पानी के साथ रहेगा तो ऑटोमेटिकली इसका मैग्नेट ऊपर की तरफ पानी ढकेलेगा और ये ऑन हो जाता है। देखिए अब आइए इसे अपने जगह पे फिट कर लिया जाए जहाँ पे ये रहता है। तो दोस्तों Sensor Switch वाली पाइप बिल्कुल अपने जगह पे फिट हो चुका है। अब दोस्तों इस बैटरी होल्डर को भी अपने जगह पे फिट कर दिया जाए। अब इसके पिन को किट के पिन के साथ फिट करके और फिर इसको उल्टा किया जाए, देखते हैं कि क्या होता है।
देखिए दोस्तों, उल्टा करने पर जैसे ही स्विच ऑन किया जा रहा है, देखिए अपना काम करना चालू हो गया इसका। और, और फिर सीधा करते करते ये बंद हो जा रहा है और उल्टा करते करते ये चालू हो जा रहा है। तो दोस्तों, गैस गीजर में किसी भी कंपनी का गैस गीजर क्यों ना हो, अगर सब चीज़ सही है, अगर सेंसर ख़राब हो तो आप इस तरीके से सेंसर को चेंज कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ अपने घर बैठे बैठे। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन भी दबाइए, क्योंकि मैं इस प्रकार का वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।